साथियों नमस्ते। तो आज हम अध्याय एक फसल उत्पादन एवं प्रबंधन के जो महत्वपूर्ण बिंदु है वो पढ़ेंगे। और मैं इसके बाद में जितने भी विज्ञान के वीडियो बनाने वाला हूँ वो सारे मैं प्लेलिस्ट में डालता रहूँगा, तो इसलिए आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट चेक करते रहना, वहाँ पर आपको विज्ञान के सभी चैप्टर के वीडियोज़ मिलते रहेंगे, है ना। तो यहाँ पर देखो जो सबसे पहला हमारा पॉइंट है वो है फसल। तो देखो फसल किसे कहते हैं, जब एक ही किस्म के पौधे बड़े पैमाने पर उगाए जाते हैं तो उसे हम फसल कहते हैं। यानी कि मान लीजिए जो किसान होता है, है ना, किसान के पास क्या होता है, खेत होता है। तो मान लो ये इसका खेत है, तो वो क्या करेगा, वो फसल बोएगा। तो फसल की परिभाषा क्या होगी, वो क्या करेगा, एक ही किस्म के पौधे लेगा। एक ही किस्म का पौधे का मतलब हो गया जैसे उसको गेहूं उगाना है तो वो गेहूं की फसल यानी बीज बोएगा, है ना, गेहूं के बीज सब जगह बोएगा और बड़ी मात्रा में, बड़ी मात्रा में वो क्या करेगा, फसल को उगाएगा, ठीक है। तो इसी को हम क्या कहते हैं, फसल कहते हैं। यानी कि जब किसान एक ही किस्म के पौधे बड़े पैमाने पर उगाते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, फसल कहते हैं। समझ गए। फिर अगला पॉइंट है, ऋतु के आधार पर फसलें दो प्रकार की होती है। ऋतु का मतलब होता है मौसम, है ना। हम जानते हैं कि सर्दी का मौसम आता है, गर्मी, गर्मी का मौसम आता है, बरसात का मौसम आता है। तो जो मौसम है उसके आधार पर फसलें दो प्रकार की होती है। तो यहाँ पर फसलों के दो प्रकार कौन-कौन से हैं, पहली है खरीफ की फसल और दूसरी है रबी की फसल। अब खरीफ की फसल क्या होती है, तो यह फसल वर्षा ऋतु में बोई जाती है। यानी इसके जो बीज है वो किसान कब बोता है, वर्षा ऋतु में बोता है। अब वर्षा ऋतु कौन से कौन से महीने में होती है, तो इसकी खेती जो है वो जून से सितंबर माह तक की जाती है। जैसे धान, मक्का, सोयाबीन, मूंगफली, कपास आदि। यानी कि बरसात की ऋतु में हम क्या करते हैं, जून से सितंबर महीने में ये फसलें बोते हैं। यानी किसान ये वाले फसलें बोएगा, धान है, मक्का है, सोयाबीन है, मूंगफली है, कपास है आदि, है ना। और इन सभी को हम क्या कहेंगे, खरीफ की फसल कहेंगे। दूसरी फसल है हमारी रबी की फसल। और रबी की फसल में हम क्या करते हैं, तो यह फसल शीत ऋतु में बोई जाती है। यानी कि सर्दी की जो मौसम आता है उसमें हम ये फसल बोते हैं और इसकी खेती अक्टूबर से मार्च तक की जाती है। यानी अक्टूबर से लगाकर मार्च तक होने वाली जो खेती है उसको हम क्या कहते हैं, रबी की खेती, रबी की फसल कहते हैं। जैसे गेहूं, चना, मटर, सरसों, अलसी आदि, है ना। बहुत इंपॉर्टेंट है ये फसल। दो प्रकार की होती है, रबी की फसल और खरीफ की फसल। और रबी की, खरीफ की जो फसल होती है वो वर्षा ऋतु में बोई जाती है, रबी की फसल जो होती है वो शीत ऋतु में बोई जाती है। हर वर्ष ये प्रश्न पूछा जाता है कि फसल कितने प्रकार की होती है, तो फसल दो प्रकार की होती है और कब बोई जाती है, इन दोनों में अंतर क्या है, तो ये प्रश्न जो है एग्जाम में पूछा जाता है, तो आपको ये चीज़ याद रखनी पड़ेगी।
अब देखो जो तीसरा पॉइंट है हमारा वो है कृषि पद्धतियाँ। कृषि पद्धतियों का मतलब होता है कि भाई जब किसान फसल बोता है तो केवल फसल बोने से कुछ नहीं होता है, उसको बहुत सारे क्रियाकलाप करने पड़ते हैं। तो वो जो क्रियाकलाप करता है उसी को हम कृषि पद्धतियाँ कहते हैं। तो यहाँ लिखा है फसल उगाने के लिए किसान को अलग-अलग समय अवधि पर अलग-अलग क्रियाकलाप करने पड़ते हैं, जिन्हें हम कृषि पद्धतियाँ कहते हैं। और ये जो कृषि पद्धतियाँ होती है वो कुल सात होती है, है ना। इसके जो चरण हैं, इसके निम्न चरण हैं। सबसे पहला चरण क्या है? मिट्टी तैयार करना। दूसरा चरण है बुआई। तीसरा चरण है खाद एवं उर्वरक देना। चौथा चरण है सिंचाई। पांचवा चरण है खरपतवार से सुरक्षा। छठा चरण है कटाई और सातवां चरण है भंडारण। अब इसको हम विस्तार से पढ़ेंगे, है ना। तो देखो अब तक हमने क्या पढ़ लिया, अब तक हमने पढ़ा है फसल। फसल क्या होती है कि जब किसान एक ही किस्म की जो फसल, एक ही किस्म का जो पौधा है वो बड़ी मात्रा में उगाता है तो उसको हम फसल कहते हैं। फिर फसल दो प्रकार की होती है, एक होती है खरीफ की फसल और एक होती है रबी की फसल, है ना। फिर हमने क्या पढ़ा कि जो किसान ये फसल बोता है उसके लिए वो अलग-अलग समय पर अलग-अलग क्रियाकलाप करता है, जिसे हम क्या कहते हैं, कृषि पद्धतियाँ कहते हैं। तो ये जो अब कृषि पद्धतियाँ हैं, इसका सबसे पहला चरण हमारा क्या है, मिट्टी तैयार करना। तो ये जो मिट्टी तैयार की जाती है तो ये क्यों की जाती है, इसको हम पढ़ेंगे। तो देखो कृषि पद्धति का जो पहला चरण है वो है मिट्टी तैयार करना। तो मिट्टी तैयार करने का मतलब है मिट्टी को उलट पलट कर पोला करने की प्रक्रिया जुताई कहलाती है। यानी कि किसान जो होते हैं उनका जो खेत होता है, है ना, उस खेत में जब उसको फसल बोनी होती है कि अब वो फसल बोने वाला है, तो उससे पहले जो मिट्टी जमी हुई होती है उस मिट्टी को वह क्या करता है, हल की सहायता से उलट पलट कर पोला करता है। हल हो, ट्रैक्टर हो, उससे क्या करता है, मिट्टी को पोला करता है, है ना। तो मिट्टी पोला करने से क्या होता है, उसके बहुत सारे फायदे हैं, वो हम आगे पढ़ेंगे। लेकिन जो ये मिट्टी को उलट पुलट करते हैं अपन, इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, जुताई कहते हैं। यानी जुताई की परिभाषा क्या है, मिट्टी को उलट पलट कर पोला करने की प्रक्रिया जुताई कहलाती है। अब जुताई करने से फायदा क्या होगा, तो सबसे पहले जुताई के जो लाभ है उसमें है फसल की जड़ें गहराई तक जाती है। यानी कि जब हम मिट्टी को उलट पुलट करेंगे, है ना, तो क्या होगा, मिट्टी पोली हो जाएगी। और जब मिट्टी में हम बीज बोएंगे तो मिट्टी पोली होने की वजह से जो जब बीज का अंकुरण होगा, यानी जब बीज धीरे धीरे बड़ा होगा, पौधा बनेगा, तो उसकी जो जड़ें हैं बड़ी आसानी से मिट्टी के अंदर गहराई तक जा सकेगी। तो ये मिट्टी को पोला करने का पहला फ़ायदा हो गया। दूसरा फ़ायदा है मिट्टी की जड़ों का सरलता से श्वसन होना। यानी कि जब मिट्टी को हम पोला करेंगे और जब बीज से हम पौधा बनेगा और नीचे वो जड़ें जाएगी तो उसको आसानी से जो है वायु मिल पाएगी। ऐसा कब होगा, जब हम मिट्टी को पोला करेंगे, वायु मिलेगी तो जड़ों को श्वसन होगा। जैसे हम सांस लेते हैं वैसे पौधे की जड़ें भी श्वास लेती है, है ना, तो श्वसन आसानी से होगा।
तीसरा पॉइंट है, जुताई से केंचुए और सूक्ष्म जीवों की वृद्धि होती है। यानी हम जानते हैं कि मिट्टी के अंदर बहुत सारे सूक्ष्म जीव होते हैं, तो ये जो सूक्ष्म जीव होते हैं वो क्या करते हैं, वो सूक्ष्म जीव इन फसल को, फसल की वृद्धि करने के लिए, फसल को बड़ा बनाने के लिए, है ना, ये सूक्ष्म जीव क्या करते हैं, इस मिट्टी का, है ना, इस मिट्टी की उर्वरक क्षमता बढ़ाते हैं। उर्वरक क्षमता बढ़ाते हैं। उर्वरक क्षमता जितनी ज़्यादा होगी उतना ही पोषण पौधों का होगा। पोषण का मतलब उसको पोषक तत्व मिलेंगे। जैसे हमें, हम खाना खाते हैं, वो खाना पचता है, तो उस खाने में क्या होता है, पोषक तत्व होता है जिनसे हमें ऊर्जा मिलती है। इसी प्रकार जो मिट्टी होती है, तो इस मिट्टी में जो ये उर्वरक क्षमता होती है, इसकी वजह से फसलों का पोषण होता है। ठीक है, तो ये अगर हम मिट्टी को पोला करेंगे तो सूक्ष्म जीव बढ़ेंगे, सूक्ष्म जीव बढ़ेंगे तो ये सूक्ष्म क्या करेंगे, मिट्टी की उर्वरक क्षमता बढ़ाएंगे। मिट्टी की उर्वरक क्षमता बढ़ेगी तो फसल अच्छी बढ़ेगी, अच्छी पैदावार, फसलों की संख्या ज़्यादा होगी, है ना, और फसलों की संख्या ज़्यादा होगी तो किसान को फायदा होगा। तो ये जो जुताई है, यानी कि मिट्टी को जब हम पोला करते हैं तो केंचुए और सूक्ष्म जीवों की वृद्धि होती है, जो मिट्टी को और अधिक पोला कर ह्यूमस बनाते हैं। ह्यूमस मतलब मिट्टी की उर्वरक क्षमता बढ़ाते हैं, है ना, जिससे मिट्टी का उर्वरकता बढ़ती है। बात समझ में आ गई? तो मिट्टी को पोला करने के बहुत सारे फायदे होते हैं। अब यहाँ पर अगला पॉइंट है, जुताई में निम्न औजारों का उपयोग होता है। यानी जुताई करने के लिए किसान को जो औजार चाहिए वो कौन-कौन से? तो पहला है पारंपरिक औजार। पारंपरिक मतलब जो पहले से किसान यूज करते आ रहे हैं उसको हम पारंपरिक औजार कहते हैं, जैसे हल और कुदाली। तो देखो हल कैसे होता है, यहाँ पर ये हमें एक हल दिया हुआ है, है ना। तो ये हल क्या करते हैं, दो बैलों, दो बैल का एक जोड़ा होता है, इनकी गर्दन के ऊपर ये ऐसे तिरछा करके रख देते हैं और जैसे जैसे ये गायें चलेगी, है ना, बैल चलेंगे तो वैसे वैसे ये मिट्टी को क्या करता जाएगा, उखाड़ता जाएगा, यानी मिट्टी को पोला करता जाएगा। तो ये पारंपरिक तरीका है, है ना। अब इसमें देखो हल में क्या क्या होता है, तो हल में देखो ये एक ऐसा तिरछा भाग होता है, है ना। इस तीखे भाग को जहाँ पर ये लोहे की कील लगी हुई है, इसको हम फाल बोलते हैं। और ये जो हल का बीच वाला भाग होता है इसको हम हल सेप्ट बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करते हैं, इस हल को इस प्रकार से बैल के बीच में ऐसे जोड़ दिया जाता है। जब बैल चलता है तो यहाँ पर ये जो मिट्टी है इसकी खुदाई होती जाती है। मिट्टी की खुदाई होने से मिट्टी पोली होती है। तो ये तो हुआ पारंपरिक तरीका।
ठीक है, इसमें दूसरा जो है हमारा है कुदाली। कुदाली आप सबने देखी होगी, स्कूलों में भी होती है, जिससे हम आ, जिसको ऊपर से हम नीचे चलाते हैं और उससे मिट्टी को हटाते हैं, है ना, तो उसको हम कुदाली बोलते हैं। फिर आधुनिक जो औजार है वो है कल्टीवेटर। कल्टीवेटर क्या होता है, तो ये एक ट्रैक्टर होता है। क्या होता है, ट्रैक्टर होता है। देखो यहाँ पर ये ट्रैक्टर है, इसके पीछे ये कल्टीवेटर लगा हुआ है। तो जैसे ये ट्रैक्टर चलता है तो कल्टीवेटर के कारण मिट्टी पोली होती जाती है। इसको हम क्या कहते हैं, कल्टीवेटर कहते हैं। तो ये आधुनिक औजार है, है ना। ये क्या है, आधुनिक औजार है, आजकल इसी का उपयोग होता है। तो देखो कृषि पद्धति का जो ये पहला चरण है मिट्टी तैयार करना, इसमें हमने क्या सीखा, तो इसमें सबसे पहले हमने एक पॉइंट सीखा जुताई, यानी मिट्टी को उलट पुलट करने की प्रक्रिया को हम जुताई कहते हैं। फिर दूसरा पॉइंट क्या पढ़ा कि जो ये हम जुताई करते हैं तो इससे हमें क्या लाभ होता है, है ना। तो इसमें सबसे पहला लाभ क्या होता है कि जो फसलों की जड़ें होती है वो अधिक गहराई तक जाएगी। दूसरा जो लाभ होता है इसमें जो जड़ें होती है वो क्या करेगी, सरलता से श्वसन कर पाएगी, ये दूसरा लाभ होता है। तीसरा लाभ क्या होता है, तो तीसरा लाभ होता है जो सूक्ष्म जीव होते हैं उनकी वृद्धि होती है। तो सूक्ष्म जीवों की वृद्धि होने से क्या होता है, जो मृदा होती है उसकी उर्वरक क्षमता बढ़ती है, है ना, उसकी उर्वरक क्षमता बढ़ती है। तो जितनी ज़्यादा उर्वरक क्षमता बढ़ेगी फसल की पैदावार भी उतनी ही ज़्यादा होगी, है ना। फिर हमने क्या पढ़ा इसमें, तो इस चरण में हमने पढ़ा कि जुताई जो होती है उसको करने के जो औजार है, है ना, वो औजार दो प्रकार के होते हैं। एक तो होता है पारंपरिक तरीका और दूसरा होता है आधुनिक तरीका। पारंपरिक तरीके में हम एक हल का प्रयोग करते हैं, दूसरा कुदाली का प्रयोग करते हैं, है ना। इन दो औजारों की सहायता से हम जो है जुताई कर सकते हैं। और आधुनिक तरीके में क्या है, कल्टीवेटर। तो कल्टीवेटर क्या होता है, उसको हम ट्रैक्टर के पीछे लगा देते हैं और इससे हमें फ़ायदा क्या होता है, तो देखो इससे एक तो है ना मिट्टी पोली बहुत फटाफट हो जाती है, यानी हमारा काम जल्दी से होता है। तो इसमें एक तो समय की बचत होती है, है ना, और दूसरा हमें श्रम कम लगता है, यानी मेहनत कम लगती है, ठीक है। तो ये इसके दो फायदे हो गए। तो ये हमने पढ़ लिया मिट्टी को तैयार करना। अब दूसरा जो पॉइंट है हमारा वो है बुआई करना। तो बुआई के लिए यहाँ पर लिखा है बीजों को भूमि में बोना बुआई कहलाता है। तो ये बोने की परिभाषा हो गई। फिर बुआई से पहले अच्छी गुणवत्ता वाले साफ व स्वस्थ बीजों का चयन किया जाता है, यानी कि कोई भी किसान जब अपनी खेत में फसल बोता है तो सबसे पहले वो मार्केट से बीज लाता है, और बीज वो कैसे लाता है, अच्छी गुणवत्ता, साफ और स्वस्थ बीज लाता है। और कक्षा छः में हमने सीखा है कि हम स्वच्छ बीजों की पहचान कैसे करते हैं। तो जब हम यदि हमें बीजों की पहचान करनी हो कि वो अच्छा बीज है या नहीं, तो हम क्या करते हैं, उन बीजों का जो सैंपल होता है, जैसे हम बोरी भरकर बीज लाते हैं तो हम थोड़े से बीज उसमें से उठाते हैं और इस कटोरी में क्या करते हैं, पानी भर देते हैं और बीजों को अंदर डालते हैं। जैसे ही बीजों को अंदर डालते हैं तो कुछ बीज जो होते हैं वो डूब जाते हैं, ठीक है, और कुछ बीज जो होते हैं वो तैरते हैं। तो जो ये बीज तैरते हैं वो खराब बीज होते हैं। कैसे बीज होते हैं? खराब बीज होते हैं। और जो नीचे डूब जाते हैं वो कैसे बीज होते हैं? अच्छे बीज होते हैं, ठीक है। तो अगर हम मार्केट से बीज लाते हैं और वो सारे के सारे डूब जाए तो इसका मतलब है कि वो बीज अच्छी क्वालिटी के हैं। समझ गए? तो ये हुई बुआई की परिभाषा। अब आगे हम पढ़ते हैं बुआई में निम्न औजारों का उपयोग किया जाता है। अब बुआई करने के लिए भी हमें औजार चाहिए। तो पहला है पारंपरिक औजार, यह कीप के आकार का होता है। तो देखो इस औजार को मैं बता देता हूँ आपको। जैसे यहाँ पर देखो ये हल है, इससे जुताई करते हैं, और यहाँ पर देखो ये यहाँ हल के पास में एक कीप बना हुआ है, ठीक है। इस कीप में क्या करते हैं, बीज डालते हैं और इसको सीधा भूमि के अंदर ऐसे, इसको भी हल के जैसे नीचे की लाकर इसको भी ऐसे चलाया जाता है। तो ऊपर से बीज डालते जाते हैं, ये चलता जाता है और नीचे बीज यहाँ पर रोपण होते जाते हैं। तो इस प्रकार से ये पारंपरिक तरीका हो गया, ठीक है। दूसरा तरीका है आधुनिक तरीका। इसमें सीड ड्रिल, इसके द्वारा बीजों में समान दूरी व गहराई बनी रहती है। तो आधुनिक तरीके में हम क्या करते हैं, सीड ड्रिल का प्रयोग करते हैं। अब ये देखो, ये जो मशीन है वो सीड ड्रिल है, तो इससे आप जुताई भी कर सकते हो और इसमें जो ये कीप बने हुए हैं इसमें बीज डालते हैं और वो बीज कहाँ चले जाते हैं, ज़मीन में चले जाते हैं। तो ये आपका आधुनिक औजार हो गया, ठीक है। तो इनकी मदद से हम क्या कर सकते हैं, बुआई कर सकते हैं। तो तीसरा जो पॉइंट है उसको पढ़ने से पहले हमने बुआई में क्या पढ़ा कि हमें एक तो अच्छी क्वालिटी के बीज बोने चाहिए, दूसरा इसको यहाँ पर जो औजार है उसमें पहला औजार हमारा कीप है और दूसरा औजार है सीड ड्रिल। ये एक आधुनिक औजार है जिससे जो बीज होते हैं वो समान दूरी पर, है ना, समान अंतराल में बोए जाते हैं। फिर तीसरा पॉइंट है खाद एवं उर्वरक, सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है और हर बार परीक्षा में इसमें से प्रश्न पूछा जाता है। तो देखो इसकी परिभाषा है, वे पदार्थ जिन्हें मिट्टी में पोषक स्तर बनाए रखने के लिए मिलाया जाता है खाद एवं उर्वरक कहलाते हैं। तो देखो मैंने अभी आपको बताया कि खेत में क्या होती है, मिट्टी होती है। मान लो ये आपका क्या हो गया, खेत हो गया। इस खेत में क्या होती है, मिट्टी होती है और ये सारा खेल इस मिट्टी का ही होता है, है ना। अगर मिट्टी की उर्वरक क्षमता, उर्वरक क्षमता अच्छी है तो तो आपके फसल भी अच्छी उगेगी। अगर उर्वरक क्षमता अच्छी नहीं है तो फसल अच्छी नहीं उगेगी। तो इस उर्वरक क्षमता के कारण मिट्टी को क्या मिलते हैं? मिट्टी को पोषक तत्व मिलते हैं, यानी कि पोषक स्तर। ये उर्वरक क्षमता क्षमता जो होती है मिट्टी का पोषक स्तर बनाए रखती है। और पोषक स्तर के लिए हमें मिट्टी को क्या देना पड़ता है? मिट्टी को खाद देना पड़ता है या उर्वरक देना पड़ता है। ये दोनों चीज़ें अलग-अलग है। खाद अलग होती है, उर्वरक अलग होता है। तो खाद और उर्वरक की परिभाषा क्या है? वे पदार्थ, यानी ये एक पदार्थ होते हैं जिन्हें खेतों में डाला जाता है। तो वे पदार्थ जिन्हें मिट्टी में पोषक स्तर बनाए रखने के लिए मिलाया जाता है, यानी खेत में डाला जाता है, उसे खाद एवं उर्वरक कहते हैं। अब देखो इसमें हमें पढ़ना है कि खाद और उर्वरक इन दोनों में अंतर क्या है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हर साल परीक्षा में पूछा जाता है, तो अच्छे से समझना। देखो खाद जो होती है यह एक कार्बनिक पदार्थ होता है जो पौधों एवं जंतुओं के अपशिष्ट से बनता है। यानी कि जो गाय गोबर करती है, है ना, बकरी गोबर करती है, या फिर हमारे घर में कचरा पड़ा है, तो उन सभी को, है ना, उन सभी को हम जब एक खड्डे में डालते हैं और बहुत दिनों तक पड़ा रहने देते हैं तो वो क्या बन जाता है? खाद बन जाता है। तो यह क्या है? यह एक कार्बनिक पदार्थ है, यानी इसमें कार्बन की बहुत ज़्यादा मात्रा होती है, इसलिए इसको हम कार्बनिक पदार्थ कहते हैं। तो यह एक कार्बनिक पदार्थ है जो पौधों, यानी कि पौधों की पत्तियां हैं, टहनियां हैं, उनका जो भी अपशिष्ट है वो सब एवं जंतुओं के अपशिष्ट से बनता है। बात समझ में आ गई। जबकि उर्वरक क्या होता है? तो यह एक रासायनिक पदार्थ है जो फैक्ट्रियों में बनता है। जैसे एक केमिकल होता है, जैसे पाउडर होता है ना आपके घर में, तो पाउडर जैसा ही एक पदार्थ होता है, इसे हम क्या कहते हैं? उर्वरक कहते हैं। और ये कहाँ बनता है? ये फैक्ट्रियों में बनता है। ठीक है, अगला पॉइंट है, खाद से मिट्टी को ह्यूमस प्रचुर मात्रा में मिलता है। ठीक है, अब ये ह्यूमस क्या है? तो ये ह्यूमस एक पदार्थ है जो मिट्टी की उर्वरक क्षमता को बढ़ाता है। तो ये किससे बनता है? ये खाद से बनता है। तो खाद से मिट्टी को, किसको? मिट्टी को ह्यूमस प्रचुर मात्रा में मिलता है। तो जब ह्यूमस प्रचुर मात्रा में मिलेगा तो मिट्टी की उर्वरक क्षमता भी बहुत अच्छी होगी, है ना। तो खाद से मिट्टी को ह्यूमस प्रचुर मात्रा में मिलता है। जबकि उर्वरक से क्या होता है? तो उर्वरक से मिट्टी को ह्यूमस प्राप्त नहीं होता है। तो ये एक अंतर है दोनों में, याद रखना। फिर खाद में पादप पोषक तुलनात्मक रूप से कम होता है, यानी कि जब हम खेत में खाद डालते हैं तो जो फसल उगती है, है ना, उन फसलों में जो पोषक तत्व होते हैं वो तुलनात्मक रूप से कम होते हैं, यानी कि उर्वरक की तुलना में कम होते हैं। जबकि उर्वरक में पादप पोषक प्रचुर मात्रा में होते हैं, जैसे यूरिया, अमोनिया, सल्फेट और एनपीके आदि, है ना। इसमें खाद से फसलों को पोषक तत्व कम मिलता है और उर्वरक से फसलों को पोषक तत्व इसकी तुलना में ज़्यादा मिलता है, ठीक है। तो कुछ कमियां हैं उर्वरक की तो कुछ फायदे भी हैं, कुछ खाद में कमियां हैं तो इसके फायदे भी हैं। वैसे जो खाद होती है वो बहुत अच्छी मानी जाती है उर्वरक की तुलना में, हालांकि इससे फसलों का उत्पादन कम होता है, लेकिन ये उर्वरक की तुलना में बहुत अच्छी होती है, है ना। तो इस खाद के क्या-क्या लाभ है वो अब हम पढ़ लेते हैं। तो देखो खाद के लाभ हैं। खाद से मिट्टी की जल धारण क्षमता बढ़ती है, यानी कि जब किसान खेत में उर्वरक की जगह खाद डालेगा तो जो मिट्टी होगी उसको जल, जल जो यानी कि पानी, पानी को धारण करने की क्षमता जो होगी वो बढ़ जाएगी। यानी कि जैसे ऐसे मान लो, एक उदाहरण के जैसे समझा रहा हूँ आपको, जैसे मान लो ये मिट्टी है, ये मैंने एक तिगाड़ी के अंदर मैंने ये मिट्टी ले ली, ठीक है, ये मिट्टी हो गई। अब मैंने इसमें क्या करा, एक कप जो है पानी डाला, क्या डाला, एक कप पानी डाला, तो इस मिट्टी ने वो पानी जो है पूरा सोख दिया, है ना, वो पानी जो है पूरा धारण कर लिया। लेकिन अब मैंने एक बाल्टी भरकर पानी डाला तो वो पानी जो है वहीं पड़ा रहा, वो मिट्टी गीली रही एकदम कीचड़ के जैसे, उस, उस मिट्टी ने उसको धारण नहीं किया, यानी मिट्टी अभी सूखी नहीं है, है ना। तो इसका मतलब है कि इसकी जल धारण करने की क्षमता केवल एक ग्लास ही है, इससे ज़्यादा नहीं है। लेकिन जब इसमें मैं खाद मिलाऊंगा तो इस गिलास, एक गिलास पानी की जगह मैं तीन गिलास पानी डालूंगा तो भी वो उस मिट्टी को धारण कर लेगी। यानी कहने का मतलब ये है कि खाद डालने से मिट्टी की जल धारण क्षमता बढ़ जाएगी और जल धारण क्षमता बढ़ेगी तो फसलें भी हमें ज़्यादा मिलेगी। बात समझ में आई? तो खाद का पहला फायदा क्या हो गया कि मिट्टी की जल धारण क्षमता बढ़ती है। खाद से मित्र जीवाणुओं की संख्या बढ़ती है। मित्र जीवाणु यानी सूक्ष्म जीव, तो जितने ज़्यादा सूक्ष्म जीव बढ़ेंगे फसल भी हमें उतनी ही ज़्यादा मिलेगी, फसलों का पोषण भी उतना ही ज़्यादा होगा। तीसरा है मित्र जीवाणु मिट्टी को सरंध्र और भुरभुरी करने में सहायक है, जिससे गैस का विनिमय आसानी से होता है। यानी जो जड़ें होती है मिट्टी में, मिट्टी अगर पोली होगी, मिट्टी सरंध्र होगी, भुरभुरी होगी, तो गैसों का विनिमय आसानी से होगा, जिससे जड़ें श्वसन आसानी से करेगी, और जड़ें श्वसन आसानी से करेगी तो वो और गहराई तक जाएगी, और जितनी गहराई तक गहराई तक जड़ें जाएंगी उतनी ही बड़ी फसल होगी, यानी फसलों की वृद्धि होगी, है ना। फिर यहाँ पर नोट करके मैंने लिखा है, उर्वरक के उपयोग से किसानों को फसल की अच्छी उपज प्राप्त होती है, परंतु इसके अधिक उपयोग से मिट्टी की उर्वरता में कमी आती है। यानी देखो उर्वरक जो होता है ना, वो खाद की तुलना में ज़्यादा किसानों को फ़ायदा देता है, क्योंकि फस, उर्वरक डालने से फसल ज़्यादा पैदा होती है। तो जितनी ज़्यादा फसल होगी उतना किसानों को फ़ायदा होगा। लेकिन एक नुकसान होता है। नुकसान क्या होता है कि उर्वरक से क्या होता है कि मिट्टी जो होती है, ये मिट्टी, ठीक है, इस मिट्टी की उर्वरक क्षमता में क्या आती है, कमी आती है। तो अगर मिट्टी की उर्वरक क्षमता में कमी आएगी तो मिट्टी क्या बनेगी, धीरे धीरे बंजर बनती जाएगी। और मिट्टी अगर बंजर बन गई तो एक समय ऐसा आएगा कि वहाँ पर कोई भी फसल अपन पैदा नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए सलाह दी जाती है कि हमें उर्वरक की तुलना में खाद का उपयोग करना चाहिए। फिर देखो इसमें एक पॉइंट है फसल चक्रण। अब ये क्या है इसको समझो। एक फसल के बाद खेत में दूसरे किस्म की फसल एकांतर क्रम में उगाना फसल चक्रण कहलाता है। जैसे एक ऋतु में फलीदार चारा उगाना तो दूसरी ऋतु में गेहूं उगाना। तो देखो फसल चक्रण से क्या होता है कि जो फसल मिट्टी होती है उसकी उर्वरक क्षमता बनी रहती है, यानी मिट्टी बंजर नहीं होती है। और इसमें हम क्या करते हैं कि जैसे मान लो वर्षा ऋतु है, ठीक है, तो वर्षा ऋतु में जैसे अपन ने कोई एक फसल उगा दी, जैसे मान लो वर्षा ऋतु में हमने धान की फसल उगा दी, कोई भी धान की फसल, ठीक है, जब वो फसल पक गई और किसान ने उसे काट दिया तो उसके तुरंत बाद हमने धान की फसल नहीं बोई, हमने किसकी फसल बोली, गेहूँ की फसल बोली। तो हम एकांतर क्रम में जब अलग-अलग फसल बोते हैं तो इसी को हम फसल चक्रण कहते हैं। और फसल चक्रण के कारण ही मिट्टी की उर्वरक क्षमता जो है बनी रहती है। तो इसलिए हमें एकांतर क्रम में जो है फसलें बोनी चाहिए। तो देखो जो तीसरा चरण है उसमें हमने क्या-क्या पढ़ा, उसमें हमने पढ़ा कि खाद और उर्वरक की परिभाषा क्या होती है। तो ये दोनों ऐसे पदार्थ होते हैं जिन्हों में खेतों में हम डालते हैं, खेत में डालने से मिट्टी की उर्वरक क्षमता बढ़ती है। तो ऐसे पदार्थों को हम क्या कहते हैं, खाद एवं उर्वरक कहते हैं। अब खाद अलग चीज़ होती है और उर्वरक अलग चीज़ होती है। खाद क्या होता है, तो खाद जो होता है वो पेड़ पौधे या फिर आपके जो पशु है, है ना, पशु है, उनके जो अपशिष्ट होते हैं, है ना, अपशिष्ट जैसे गोबर है, है ना, और पेड़ पौधों की पत्तियां है, उनसे हम तैयार करते हैं खाद। जबकि ये जो उर्वरक होता है वो कहाँ बनता है, तो वो आपके फैक्ट्रियों में बनता है, ठीक है, इसको वैज्ञानिक बनाते हैं। और फिर इसमें हमने क्या पढ़ा कि जो खाद होती है उससे बहुत सारे लाभ होते हैं, यानी कि उससे आपके मिट्टी को ह्यूमस मिलता है। क्या मिलता है, ह्यूमस मिलता है, ठीक है। जबकि ये जो उर्वरक होता है उससे मिट्टी को ह्यूमस नहीं मिलता है। और क्या फ़ायदा होता है कि यहाँ पर जब हम खेत में खाद डालते हैं तो उससे सूक्ष्म जीवों की वृद्धि होती है, है ना। और इस सूक्ष्म जीवों की वृद्धि के कारण ही खेत की उर्वरक क्षमता बढ़ती है, है ना। और यहाँ पर अगर एक तुलना करें दोनों के बीच में तो खाद के कारण फसल कम पैदा होती है, यानी फसलों की पैदावार कम होती है, और उर्वरक से जो है फसलों की पैदावार ज़्यादा होती है। खाद की तुलना में उर्वरक से फसलों की पैदावार ज़्यादा होती है। तो ये चीज़ें जो है हमने पढ़ी है। फिर खाद के बहुत फायदे हैं, है ना, वो भी हमने पढ़े हैं। तो ये आपका हो गया तीसरा चरण। अब चौथा चरण जो है वो है सिंचाई। तो सिंचाई क्या होती है? निश्चित अंतराल के बाद फसल को पानी देना सिंचाई कहलाता है। जैसे हम देखते हैं कि किसान क्या करता है खेत में, जैसे मान लो सुबह पानी दिया, फिर बाद में उसने शाम को पानी दिया, तो एक निश्चित अंतराल के बाद में वो खेत में पानी डालता रहता है। तो इसी को हम क्या कहते हैं? सिंचाई कहते हैं। अब ये पानी मिलता कहाँ कहाँ से, यानी कि सिंचाई के स्रोत क्या है? तो पानी आपको कुएं, नलकूप, ट्यूबवेल, तालाब, झीलें, नहर आदि से मिल सकता है। फिर है सिंचाई की विधियाँ, यानी सिंचाई करने के क्या-क्या तरीके हो सकते हैं। तो एक तो होता है पारंपरिक तरीका और दूसरा होता है आधुनिक तरीका। तो पारंपरिक जो तरीका होता है ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछा जाता है, है ना। तो इसको याद रखना कि पारं-, सिंचाई के पारंपरिक तरीके हैं रहट, ढेकड़ी, मोट, मोट को हम गिरनी बोलते हैं, फिर चैन पंप। तो इनको मैं चित्रों से आपको समझाता हूँ कि ये पारंपरिक तरीके कैसे होते हैं। तो देखो यहाँ पर ये मोट है। मोट में क्या होता है कि एक कुआं होता है, कुएं से यहाँ पर देखो ये रस्सी लगाई हुई है। तो ये रस्सी से, रस्सी को जब बैल खींचता है, है ना, बैल बंधा होता है तो बैल खींचता है तो ये पानी भरकर ऊपर आता है। तो किसान क्या करता है, यहाँ से पानी नीचे गिरा देता है खेत में। तो इससे फसलों को आपकी क्या मिल जाती है, पानी मिल जाता है। तो एक तो ये हो गया मोट, है ना। दूसरा तरीका आपका है चैन पंप। चैन पंप में क्या होता है कि ये जो रस्सी है वो बैल के बंधी होती है और बैल गोल गोल घूमता है तो ये घिरनी गोल गोल घूमती है। यहाँ पर घिरनी पर क्या होता है, ऐसा एक बाल्टी लगी हुई होती है, चार पांच बाल्टी लगी हुई होती है। अब ये घिरनी जैसे जैसे घूमेगी पानी भरकर आएगा और नीचे गिरेगा, और यहाँ पर एक नाली बनाई जाती है, इस नाली में पानी नीचे गिरता है और खेतों को पानी मिलता है। फिर इसी प्रकार देखो यहाँ पर ये है ढेकली। ढेकली में क्या होता है कि यहाँ पर देखो एक वाई आकार का एक, अ, लकड़ी का गट्ठा बांध लिया जाता है। फिर यहाँ क्या करते हैं, ऐसे इसकी तिरछे में एक लकड़ी और बांधते हैं, इस पर पत्थर बांध लेते हैं, है ना। अब क्या होता है कि जैसे ही ये पत्थर नीचे जाता है पानी भरकर ऊपर आता है, ये बाल्टी किसान लेता है और खेत में डाल देता है। तो इसको हम ढेकली बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ढेकली। फिर देखो ये आपका एक अलग तरीका, इसको हम रहट बोलते हैं। ये क्या है, रहट है। इसमें भी क्या होता है कि चार छः सात बाल्टियाँ लगी होती है।
जैसे जैसे बैल घूमता है घिरनी घूमती है, घिरनी घूमती है तो पानी बाल्टी में आता है, फिर ऊपर जाके यहाँ से जब बाल्टी वापस नीचे आती है तो पानी नीचे गिरता रहता है, ऑटोमेटिक नीचे गिरता है, है ना। तो इस प्रकार से खेतों में पानी जाता रहता है। तो ये कुछ आपके पारंपरिक तरीके हो गए, आपको केवल नाम याद रखना है, रहट, ढेकली, मोड़, चैन पंप, है ना। फिर आधुनिक तरीका क्या है तो छिड़काव तंत्र और ड्रिप तंत्र, ये भी याद रखना। ये जो छिड़काव तंत्र होता है वो ऐसे खेतों में लगाते हैं जहाँ पर जो ज़मीन होती है वो उबड़ खाबड़ होती है, है ना। जहाँ पर उबड़ खाबड़ ज़मीन होती है वहाँ पर हम छिड़काव तंत्र लगाते हैं। तो इसमें क्या करते हैं, देखो यहाँ पर जगह जगह पाइप लगे हैं। इन पाइप में क्या होता है, पानी फुहारे के जैसे आता है। जैसे ही हम मशीन चालू करते हैं तो ऐसे जैसे ऐसा लगता है जैसे बरसात हो रही है। तो ये है छिड़काव तंत्र। और अगला आपका है ड्रिप तंत्र। ये समतल ज़मीन पर लगाते हैं और इसमें क्या करते हैं, लंबी लंबी पाइप बिछा देते हैं नीचे और पाइप में छेद कर लेते हैं। जैसे ही मोटर चालू करते हैं तो डायरेक्ट फसल के पास में पानी उसको मिलता रहता है, है ना। यहाँ पर फसल है, यहाँ पाइप में छेद कर दिया तो इसको पानी मिलता रहेगा। तो ये आपका क्या है, ड्रिप तंत्र है। इनके फायदे क्या हैं, तो इनके बहुत फायदे हैं। एक तो पानी कम वेस्ट होता है, है ना, और जितना पानी चाहिए उतना ही पानी हम इस फसल को देते हैं, ज़्यादा नहीं देते हैं। तो ये आधुनिक विधियों के कुछ फायदे भी हैं। अगली जो पद्धति है वो हमारी है खरपतवार। तो देखो खरपतवार क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में पूछा जाता है। तो खरपतवार की परिभाषा है, फसल के साथ उगे हुए अवांछित पौधों को खरपतवार कहते हैं। यानी कि जब हम किसान फसल बोता है तो ये जैसे मान लो खेत है, ठीक है, ये फसल है, यहाँ फसल है, यहाँ फसल है, यहाँ फसल है, यहाँ फसल है। अब ये तो हमारी क्या है, फसल है, लेकिन फसल के साथ में यहाँ पर छोटे-छोटे कुछ पौधे भी उग जाते हैं, ये छोटे-छोटे पौधे उग जाते हैं, ठीक है। तो ये छोटे-छोटे पौधे जो होते हैं इन्हीं को हम क्या कहते हैं, खरपतवार कहते हैं। और इन खरपतवार को हटाना, किसानों को हटाना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि ये खरपतवार क्या करते हैं कि फसल का पानी का जो हिस्सा होता है वो ये भी ले लेते हैं। तो अगर ये फसल का हिस्सा ले, पानी का हिस्सा लेने लगेंगे तो फसल की वृद्धि रुक जाएगी, यानी फसल छोटी रहेगी, बड़ी नहीं होगी। तो इनको हटाना बहुत ज़रूरी होता है, समझ गए ना। खरपतवार किसे कहते हैं, फसल के साथ उगे हुए अवांछित पौधों को हम खरपतवार कहते हैं। और इनको हटाना क्या कहलाता है, निराई कहलाता है। यानी खरपतवार को हटाने की प्रक्रिया को हम निराई कहते हैं। निराई करने के निम्न तरीके हैं, यानी कि खरपतवार को हटाने के तीन तरीके हैं। पहला तो आप जुताई करो, जब हम मिट्टी को पोला करते हैं तो ऑटोमेटिक ये अवांछित पौधे उस मिट्टी पोला कर, करने, करने पर ही वो हट जाते हैं। दूसरा है हाथ से उखाड़ कर, किसान हाथ से उखाड़ कर भी इन खरपतवार को अलग कर सकता है। और तीसरा तरीका है रासायनिक उपचार से, यानी कि एक आता है खरपतनाशी, एक पाउडर होता है जिसे हम टू चा, दो चार डी भी बोलते हैं। उस पाउडर को जब हम खेत में छिड़कते हैं, है ना, या फिर ऐसा लिक्विड भी आता है, उस लिक्विड को जब हम खेत में छिड़कते हैं तो ये खरपतवार ख़त्म हो जाते हैं। तो इसको निराई करने के तीन तरीके हैं। फिर अगला पॉइंट है हमारा कटाई का।
तो कटाई क्या होती है? फसल पक जाने के बाद उसे काटना कटाई कहलाता है। तो ये तो बहुत सिंपल है। फिर कटाई की विधियाँ क्या है? तो एक तो हम हाथ से कटाई कर सकते हैं, किसकी सहायता से? दराती, दांत, जिसे हम दांती बोलते हैं ना, दराती की सहायता से। और दूसरा है हार्वेस्टर की से कटाई भी कर सकते हैं। अब ये हार्वेस्टर क्या है? तो देखो इसका चित्र मेरे पास है। इस प्रकार की एक कॉम्बाइन मशीन आती है, इसमें हार्वेस्टर लगा हुआ होता है, ठीक है। तो ये इसमें, इस कॉम्बाइन मशीन में हार्वेस्टर है ये वाला, ठीक है। इससे भी हम कटाई करते हैं, ये घूम घूमता है तो फसल कटती जाती है। तो यहाँ पर ये दो आपके विधियाँ हो गई। फिर देखो आगे है, काटी गई फसल से बीजों को भूसे से अलग करने की प्रक्रिया को थ्रेसिंग कहते हैं। यह कार्य कॉम्बाइन मशीन द्वारा किया जाता है, जो हार्वेस्टर तथा थ्रेसिंग का संयुक्त रूप है। तो इसमें देखो थ्रेसिंग क्या होता है, जैसे आपने कोई फसल है, ये फसल है, इसको आपने काट दिया, ये काट दिया। अब इस फसल के अंदर क्या है, बीज है, ठीक है। तो इसमें से, इस फसल में से आप जब आप ये बीज अलग करोगे तो इस बीज को अलग करना ही क्या कहलाता है, आपका थ्रेसिंग कहलाता है। तो काटी गई फसल से बीजों को भूसे से अलग करने की प्रक्रिया को हम थ्रेसिंग कहते हैं। और ये हम किससे करते हैं, कंबाइन मशीन से। अभी मैंने आपको फोटो बताया था, है ना। तो यहाँ पर जो ये कॉम्बाइन मशीन होती है उसमें हार्वेस्टर तथा थ्रेसिंग दोनों का संयुक्त रूप होता है, यानी इसमें हार्वेस्टर भी होता है और थ्रेसिंग भी होती है। फिर देखो अगला पॉइंट जो है वो है विनोइंग। विनोइंग क्या है? तो इस प्रक्रिया में किसान हाथ से फसल को फटक कर दाने को अलग करता है। तो जब किसान खुद फसल को पटक पटक कर दाने को अलग करता है तो इसको हम क्या कहते हैं, विनोइंग कहते हैं। और मशीन से करते हैं तो उसको हम थ्रेशिंग कहते हैं। फिर अंतिम जो पॉइंट है हमारा कृषि पद्धति का वो है भंडारण। यानी जो हमारी फसल कट गई है उस कटी हुई फसल में से जो हमने बीज अलग कर दिए हैं, है ना, तो उन बीजों को सुरक्षित रखना कहाँ रखते हैं हम, बड़े-बड़े भवनों में रखते हैं, उसी को हम भंडारण कहते हैं। तो फसलों को अधिक समय तक सुरक्षित रखने के लिए उसे नमी, कीट तथा चूहों से बचाना आवश्यक है। तो इसके लिए उसका क्या करते हैं हम, भंडारण करते हैं। बीजों का बड़े पैमाने पर भंडारण साइलो और भंडारण भंडार गृहों में किया जाता है। साइलो और भंडार गृह जो होते हैं, बड़ी-बड़ी बिल्डिंगें होती हैं, उनमें हम इन अनाज को भंडार करके रख सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से आपके ये सातों कृषि पद्धतियाँ के जो चरण हैं वो हो चुके हैं। हम एक बार वापस इस चैप्टर को पढ़ लेते हैं शॉर्ट में कि हमने क्या-क्या पढ़ा है। तो सबसे पहले हमने क्या पढ़ा है, फसल पढ़ा है, उसकी परिभाषा को पढ़ा है। फिर फसल जो बोए बोते हैं किसान वो दो प्रकार की होती है। पहली फसल आपके होती है खरीफ की फसल और दूसरी फसल होती है आपके रबी की फसल।
ठीक है, फिर किसान इन फसलों को जब बोता है तो उसके बहुत सारे तरीके होते हैं जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम कृषि पद्धति कहते हैं। इस कृषि पद्धति के बहुत से चरण होते हैं। इसमें हमें कौन से चरण पढ़ने हैं? सात चरण पढ़ने हैं। पहला चरण हमारा होता है मिट्टी को तैयार करना। तो मिट्टी तैयार करना क्यों आवश्यक है? क्योंकि उससे क्या होगा, उससे हमारी फसलों को, जड़ों को श्वसन आसानी से होगा, है ना। इसमें हमने क्या पढ़ा? तो इसमें हमने जुताई पढ़ा। जुताई क्या होती है? मिट्टी को उलट पुलट करने की प्रक्रिया को हम जुताई कहते हैं। दूसरा पॉइंट हमारा होता है बुआई, है ना। तो जो अच्छे बीज हम बोते हैं उसी को हम क्या कहते हैं? बुआई कहते हैं। तीसरी चीज़ हमने क्या पढ़ी? तो तीसरी चीज़ हमने पढ़ी खाद एवं उर्वरक। तो देखो, मिट्टी की उर्वरक क्षमता बढ़ाने के लिए मिट्टी में मिट्टी में जब हम बीज बो देते हैं तो उसके बाद हम क्या करते हैं, मिट्टी को खाद देते हैं या फिर उर्वरक देते हैं। अब वो किसानों के ऊपर है, वो खाद डालता है या उर्वरक डालता है, उसकी मर्जी। फिर देखो चौथा पॉइंट, चौथा पॉइंट हमने क्या पढ़ा? सिंचाई का। अब सिंचाई क्या होती है कि निश्चित अंतराल के बाद जब हम खेतों में पानी देते हैं तो उसी को हम क्या कहते हैं, सिंचाई कहते हैं। तो सिंचाई करने पर हमारी फसल क्या हो जाती है, बड़ी हो जाती है। तो अब सिंचाई करने से क्या होता है कि जो मिट्टी होती है उसमें अनचाहे पौधे उग जाते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, खरपतवार कहते हैं। तो इन खरपतवार को, है ना, इन खरपतवार को हटाना बहुत ज़रूरी होता है। और इन खरपतवार को जब हम हटाते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, निराई कहते हैं। तो ये कृषि पद्धति का पांचवा चरण हो गया। फिर छठी चीज़ क्या है कि जब हमारी फसल पक जाती है तो उस फसल की हमें क्या करनी पड़ती है, कटाई करनी पड़ती है। तो ये छठा चरण हो गया। और सातवां चरण क्या है कि जब हमारी फसल कट जाती है तो जब उसका हम थ्रेसिंग कर लेते हैं, यानी कि भूसे में से बीज अलग कर देते हैं, दाने अलग कर देते हैं, तो उनका हमें भंडारण करना ज़रूरी हो जाता है। तो अगला जो पॉइंट है वो क्या होता है, भंडारण। भंडारण, ठीक है। तो ये कृषि पद्धति के सात चरण होंगे और ये आपका चैप्टर जो है वो कंप्लीट हो गया। अब आपको मेरे वीडियोस पसंद आए हैं तो वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों को शेयर करना है। Thank you.